ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. How are you all? Welcome to the Centum Academy YouTube channel. तो आज हम आपके सामने लेके आए हैं कैलकुलस का एक सवाल। आप इसको Differential Equation या डेफिनेट इंटीग्रल का भी सवाल कह सकते हैं। तो दोस्तों आइए फटाफट पढ़ते हैं सवाल में पूछा क्या गया है। A function y equal to f of x satisfies the condition f dash x sin x plus f of x cos x equal to 1, f of x being bounded when x tends to 0. And if I is the integral of the function f of x from 0 to pi by 2, then which of the following option? Basically ये estimation of the integral का सवाल है। यहाँ पे हमें जो इंटीग्रल की वैल्यू है वो एग्जैक्टली नहीं निकालनी है, उसको एस्टिमेट करना है किसी इंटरवल के बीच में। ओके, तो इनइक्वालिटी के जो प्रॉपर्टीज़ होते हैं वो बहुत ही कारगर साबित होते हैं ऐसे सवालों में। हम लोगों ने देखा हुआ है कि अगर कोई भी फंक्शन है जिसको आप बाउंड कर सकते हो between two functions, let's say g of x and h of x, ठीक है, in an interval a to b, ठीक है, किसी भी इंटरवल ए टू बी में अगर आपको ये पता है कि कोई भी function f of x g of x और एच ऑफ एक्स के बीच में सैंडविच्ड है, तो even the integrals follow the same suit. तो अगर आप इसका इंटीग्रेशन करते हो एफ ऑफ एक्स का from a to b, then this will also be sandwiched between the integral of g of x from a to b and integral of h of x from a to b. ठीक है, बेसिकली ये कंसेप्ट आता है आपका area between the function and the x axis के कंसेप्ट से। तो कोई भी फंक्शन अगर दो फंक्शन के बीच में है तो उसके द्वारा बनाया गया area with the x axis will also be between the area made by the sandwiching functions. ठीक है, आइए इस सवाल को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले जो कंडीशन इनिशियली हमें यूज करना है वो है ये condition that f dash x sine x plus f of x cos x equal to one. दोस्तों इसको जब आप देखते हैं तो देखते ही ये एग्जैक्ट डिफरेंशियल लगता है हमें, लगता क्या ये एक्चुअली है। तो दोस्तों जब आप इस लेफ्ट हैंड साइड को देखते हैं तो आपके दिमाग में ये चलना चाहिए कि क्या ये एग्जैक्ट डिफरेंशियल है किसी चीज़ का। जी हाँ, ये एग्जैक्ट डिफरेंशियल है of the product of f of x and sine x. ठीक है, तो this makes the problem quite easy and predictable. तो आप यहाँ पे इसको ऐसे ब्रेक कर सकते हो। ठीक है, वेरिएबल सेपरेबल टाइप का हो गया ये Differential Equation का। अब इसको इंटीग्रेट कर दीजिए। इंटीग्रेट करने पे यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में आपका f of x into sine x हो जाएगा, राइट हैंड साइड में x plus सी। दोस्तों इंटीग्रेट करते ही आपको कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन डालना है। बहुत लोग क्या करते हैं, यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन करते हैं, फिर आराम से कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लास्ट में पुट करते हैं, वो गलत स्टेप है। आप अगर वैसा करोगे तो आपका आंसर फॉल्टी आएगा। तो जैसे ही आप इंटीग्रेशन करते हो प्लस सी लिखना अनिवार्य है। ठीक है, तो यहाँ हमारा फंक्शन निकल के आ गया x plus c, c being some arbitrary constant और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। ओके, तो यहाँ पे c निकालने के लिए अब हम इस कंसेप्ट का इस्तेमाल करेंगे जहाँ पे ये बताया गया है कि the function is bounded when x tends to zero, right. Bounded का क्या मतलब है? बाउंडेड का मतलब ये है कि जब आप लिमिट निकालते हो उस फंक्शन की as x tends to zero, the limit exist. Exist means a finite value है, ठीक है। तो दोस्तों जो फंक्शन है हमारा, चलिए उसको लिखते हैं x plus c by sine x, और एल्जिब्रा ऑफ लिमिट्स से इसको तोड़ देते हैं दो लिमिट्स में, एक है x बाय साइन एक्स और एक है c बाय साइन एक्स, ठीक है। Now x by sine x as x tends to zero, ये तो वन होता है, करेक्ट। बट ये लिमिट दोस्तों, ये limit will not be defined if your c is not zero. तो c का जीरो होना जरूरी है, अगर c zero नहीं हुआ तो this limit will not be defined, right. तो यहाँ पे हमें c की वैल्यू को ज़ीरो रखना ही पड़ेगा ताकि ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन यहाँ पे ज़ीरो हो जाए और हमारा आंसर हो जाए वन, राइट। इसका ये मतलब है कि c अल्टीमेटली ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है। तो ये c निकालने का एक बहुत नायाब सा तरीका इन्होंने ईजाद किया था। तो your function finally becomes, function क्या हो जाता है फाइनली आपका, ठीक है। अब आइए आगे की कार्रवाई करते हैं। तो आगे की कार्रवाई में आपको इंटीग्रल करना है एफ ऑफ एक्स का, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों, हम लोगों में से बहुत कम लोगों को actually x by sine x का ग्राफ मालूम होगा। तो अगर आपको नहीं मालूम है तो मैं दिखा देता हूं आपको ब्रीफली, हालांकि ये ग्राफ आना ज़रूरी नहीं है इस सवाल को सॉल्व करने के लिए। तो दो ग्राफ मैं आपको दिखाता हूं, एक है साइन एक्स बाय एक्स का ग्राफ। ये ग्राफ तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जनता नहीं जानती है इस ग्राफ को। Sine x by x limit x tending to zero अनजाने कितनी बार लोगों ने यूज़ किया है, पर ये लिमिट पर ये graph sine x by x का ग्राफ लोगों को नहीं मालूम है। तो ये साइन एक्स बाय एक्स का जो ग्राफ होता है वो एक रिपल की तरह होता है। Of course there is a discontinuity at zero, तो ये रिपल की तरह ऐसे होता है, ठीक है। तो the value dies out. Of course ये जो होल आपको दिख रहा है वो y equal to one value पे है। तो sine x by x is a decreasing function. तो अगर बात करें क्रिटिकल पॉइंट्स की यहाँ पे, तो ये जीरो है, ये पाई है, ये टू पाई है, ये माइनस पाई है, ये माइनस टू पाई है। तो ये जो फंक्शन है ये साइन एक्स बाय एक्स वो डिक्रीजिंग फंक्शन होता है, और हमारा जो लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन है वो है zero to pi by two. तो उसी इंटरवल में हमें एनालिसिस करना है, हमें एनालिसिस पूरे ग्राफ का नहीं करना है, हमें एनालिसिस करना है सिर्फ जीरो से पाई बाय टू इंटरवल तक। The limit of integration is the area of your in your analysis, ठीक है। तो जीरो से pi by two, pi by two रफली यहां पे मान लेते हैं। सो जीरो से पाई बाय टू तक ये फंक्शन डिक्रीज करता है, Okay, so it's a decreasing function. ठीक है, तो अगर मैं पूछूं sin x by x is a decreasing function from 0 to pi by 2, लिख देता हूं मैं यहां पे sin x by x function is a decreasing function in 0 to pi by 2, x by sin x क्या होगा फिर? आप बोलोगे जाहिर तौर पे इंक्रीजिंग फंक्शन होगा, जो कि सही भी है। ठीक है, तो अगर ये फंक्शन इंक्रीजिंग फंक्शन है, ये फंक्शन इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो क्या कह सकते हैं कि इस फंक्शन का जो मैक्सिमम वैल्यू होगा वो इंटरवल के लास्ट पॉइंट पे आएगा। ठीक है, सो अगर मैं बात करूं इस फंक्शन के मैक्स वैल्यू की, तो इस फंक्शन का मैक्स वैल्यू आएगा आपका पाई बाई टू पे बन के, जो लास्ट पॉइंट है इसका, तो ये वैल्यू हो जाएगी pi by two divided by sine pi by two, which is actually just pi by two, correct. और फंक्शन की मिनिमम वैल्यू क्या होगी? फंक्शन की मिनिमम वैल्यू बन के आएगी जीरो पे, बट जीरो पे एक्चुअली हमारा फंक्शन डिफाइन तो नहीं करता है, तो हम लोग लिमिटिंग केस ले लेते हैं वहां पे, जो कि हमें मालूम है वन है। ठीक है, तो दोस्तों हमने यहाँ पे किया क्या, यहाँ पे हम लोगों ने ये करने की कोशिश की कि इस फंक्शन को हम लोगों ने बाउंड कर दिया। किसके किसके बीच बाउंड कर दिया? हम लोगों ने फंक्शन को वन और पाई बाय टू के बीच बाउंड कर दिया। ठीक है, तो ये बेसिकली यही बन के आ गया जो हम लोगों ने अपना डिस्कशन स्टार्टिंग में किया था कि the function is sandwiched between g of x and h of x. तो आइए आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टी का भरपूर इस्तेमाल करते हैं। सो जीरो से pi by two integral of this function will be integral of 1 from 0 to pi by 2 will be integral of pi by 2 from 0 to pi by 2। ठीक है, तो ये तो बन जाएगा x 0 से पाई बाई टू, ये हमारा i है और ये हमारा बन जाएगा pi by two x zero से पाई बाई टू। ठीक है, तो this is as good as a pi by two and this is as good as a pi by two into pi by two. मतलब कि क्या दोस्तों, मतलब कि आपका जो i है वो पाई बाई टू से पाई स्क्वायर बाई फोर के बीच ही रहने वाला है। So this is the estimation of the interval of this integral. तो आइए देखते हैं कौन सा आंसर सही है, कौन सा ऑप्शन सही है। Option number A is the सही जवाब। ठीक है, तो आशा करता हूं आपको ये, आ, वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव लगा होगा। हालांकि मैं, अ, साइन एक्स बाय एक्स का ग्राफ दिखा रहा था, आपको मैं, अ, एक्स बाय साइन एक्स का भी ग्राफ दिखा देता हूं। एक्स बाय साइन एक्स का जो ग्राफ है वो basically in the interval zero to pi, pi पे तो ये अनडिफाइंड हो जाएगा, तो ये उल्टा यू की तरह खुलता है ऐसे करके, ये होल यहाँ पे और ऐसे करके खुलता है। हालांकि ग्राफ के बाकी भी पार्ट्स हैं बट वो मैं दिखाना उचित नहीं समझता यहाँ पे, क्योंकि हमारा जो इंटरवल ऑफ इंटीग्रेशन है वो ज़ीरो से पाई बाई टू तक ही है, तो पाई बाई टू तक ही हमारा, ज़ीरो से पाई बाई टू तक ही हमारा बेसिकली, uh, एनालिसिस का रेंज होगा, उसके बियॉन्ड जाना उचित नहीं होगा। ना यहाँ पर बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर अगर मुझे, uh, साइन एक्स बाय एक्स या एक्स बाय साइन एक्स का ग्राफ नहीं पता हो, मतलब कि दोनों का ग्राफ नहीं पता हो, इसका भी ग्राफ नहीं पता हो और इसका भी ग्राफ नहीं पता हो, तब हम लोग क्या करेंगे उस केस में? देखिए उस केस में आपको इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, कंसेप्ट, जिसको हम लोग मोनोटोनिसिटी कहते हैं, उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं एक नोट बना के लिखता हूँ। तो अगर मान लीजिए आपके पास x बाय साइन एक्स है, ठीक है, आपको पता करना है कि क्या हो रहा है इस फंक्शन में जब आप जीरो से पाई बाय टू तक जाते हो। Is this function increasing in this interval और is this function decreasing in the interval? Graph पता है तो बल्ले बल्ले, अगर ग्राफ नहीं पता है तो you can follow the concept of monotonicity. तो यहां अगर आप इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करोगे तो आपको मिलेगा sine x into derivative of x is one minus x into derivative of sine is cos x by sine square, ठीक है। तो यहां पे हम क्या करेंगे, यहां पे हम कॉस ऑफ एक्स को कॉमन ले लेंगे। तो जब हम कॉस ऑफ एक्स को कॉमन लेते हैं तो ये बन जाता है tan x minus x whole divided by sine square x. Now please understand here everybody, यहां पे देखिए जब x की वैल्यू जीरो से पाई बाय टू तक में है तो हमें मालूम है कॉस ऑफ x पॉजिटिव होगा, साइन स्क्वायर x भी पॉजिटिव होगा, राइट, और tan x हमेशा x से बड़ा ही होगा, ठीक है, tan x x से बड़ा ही होगा। ग्राफ भी आप जानते हो tan x की, तो tan x का ग्राफ कुछ ऐसा जाता है, ठीक है, और x का ग्राफ कुछ ऐसा जाता है, ठीक है। तो जीरो से पाई बाई टू के बीच में ऑफकोर्स जीरो पे दोनों बराबर हो जाते हैं, यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल टू भी लिखा जा सकता है, पर जीरो से पाई बाई टू पे आमतौर पे जो tan x का ग्राफ होता है वो y equal to x graph के ऊपर होता है, ठीक है। तो उससे क्या होता है, उसमें ये जो क्वांटिटी बन के आएगी ना, पॉजिटिव आएगी, ये भी पॉजिटिव आएगी, ये भी पॉजिटिव आएगी, तो ये पूरा का पूरा जो डेरिवेटिव है वो पॉजिटिव हो जाता है, greater than equal to zero, ठीक है। अगर अगर जीरो नहीं इंक्लूड करोगे तो आप सिंपली ग्रेटर देन जीरो भी लिख सकते हो। मतलब क्या कि ये फंक्शन इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो वही तो हमें चाहिए था। अगर फंक्शन इंक्रीजिंग फंक्शन है तो आपको पता चल जाता है कि वो वन और पाई बाई टू के बीच में ही सीमित होगा, और उसके बाद तो आप अपना इनइक्वालिटी प्रॉपर्टीज इस्तेमाल कर सकते हो, राइट। तो दोस्तों ये था हमारे तरफ से आज का सवाल, बहुत ही अच्छा सवाल था। Thank you so much for watching, keep learning and stay healthy.